ओम श्री गणेशाय नमः। ओम श्री परमात्मने नमः। ओम नारायणं नमस्कृतं नरं चैव नरोत्तमं देवी सरस्वती व्यासं ततो जयमुदीरयेत। ओम यं ब्रह्म वेदन्त विदो वदन्ति परम प्रधान पुरुषं तथन्ये विश्वोदगते कारण विश्रम्भा तस्मै नमो विघ्न विनाशनाय। प्रिय भक्तजन, प्रिय श्रोताजन, प्रिय दर्शकों, आप सब भक्तजन मेरे आध्यात्मिक चैनल Jyotish Karm Kand and Parvachan को यूट्यूब के माध्यम से श्रवण कर रहे हैं। बोल कृष्ण भगवान की जय। आज के प्रवचन प्रसंग में आप भक्तजन श्रवण करेंगे कि अहिंसा परमो धर्म है। जीवों की रक्षा करना, जीव जंतुओं को न मारना, यह सबसे पवित्र परम धर्म है, क्योंकि सब जीव उस प्रभु की रचना है। सब जीवों में उस प्रभु का नूर है, सब जीवों में उस मालिक की ज्योत है। इसलिए हिंसा नहीं करनी चाहिए। अहिंसा ही परम पवित्र धर्म है। अहिंसा परमो धर्म है। आज के परम पवित्र इस प्रवचन प्रसंग में यही कहा गया है कि छुरी से जीवों की हत्या मत कर। जो जीवों की हत्या करता है उसे बहुत बड़ा पाप प्राप्त होता है। परम पवित्र श्री गरुड़ पुराण जी में भी उपदेश दिया गया है कि जो शिकार करके अथवा किसी भी ढंग से जीवों की हत्या करता है उसे उस पाप का बुरा फल, अशुभ फल भोगना पड़ता है। श्री गरुड़ पुराण में कहा है कि जो जीवों की हत्या करता है आने वाले दूसरे जन्म में वह बकरे की जोनी प्राप्त करके कसाई के घर में जन्म लेता है और फिर कसाई उसको उसी तरह छुरी से मारता है जैसे उसने जीवों की हत्या की होती है।
इसलिए भाई, जीव जंतुओं की, पशु पक्षियों की, मालिक की बनाई हुई इस प्रकृति की हत्या मत करो। अहिंसा परमो धर्म है। इसके लिए अपने मन पर नियंत्रण रख के जीव जंतुओं का मांस खाना छोड़ दीजिए और वैष्णव भोजन जो प्रभु ने आपके लिए बनाया है उसको ही प्रभु का धन्यवाद करते हुए, प्रभु का शुक्राना करते हुए वह भोजन, वैष्णव भोजन ही खाना चाहिए। जो जीव जंतुओं का मांस खाकर हत्या करके अपने शरीर को बढ़ाते हैं, अंत में वह शरीर मिट्टी में ही मिल जाएगा, आपके साथ जाने वाला नहीं है। इसलिए मन में निम्रता धारण करें, मन में प्रेम धारण करें, मन को पवित्र करें और जीव जंतुओं को न मारने का संकल्प करें। यदि हम जीव जंतुओं को मारना छोड़ दें, फिर ही इस प्रकृति की ठीक ढंग से रक्षा है, फिर ही यह लव ऑफ नेचर है। हम देखते हैं, बिल्कुल सच्ची बात है कि मेरे जीवन में मेरे ही देखते देखते मेरे ही आसपास का जो भौगोलिक वातावरण है, उस वातावरण में से कितने सुंदर सुंदर जीव जंतु पशु पक्षी अलोप तक हो गए हैं। बचपन में खेतों में जो हम बड़े सुंदर सुंदर पक्षी मोर देखते थे, तोते देखते थे, तितर देखते थे और हिरन मृग देखते थे, रोज देखते थे। इसी तरह गिद्दड़, लोमड़ियाँ और भी बड़े ही सुंदर सुंदर पशु पक्षी जो खेतों में विचरण करते थे, वनों में विचरण करते थे, हिंसा प्रवृत्ति वाले पापी लोगों ने उन पशु पक्षियों को मार मार कर, उनका मांस खा खा कर उनका अंत कर दिया है, उनको लोप कर दिया है। और प्रभु की, भगवान की बनाई हुई प्रकृति का संतुलन हिला दिया है। इसलिए अभी भी समय है, अभी भी हम प्रभु की कृपा दृष्टि प्राप्त कर सकते हैं। जीवों को, पशु पक्षियों को मारना छोड़ दीजिए, हिंसा करनी छोड़ दीजिए, मांस खाना छोड़ दीजिए और शुद्ध वैष्णव भोजन करके प्रभु के गुण गाया करें, उसका शुक्राना किया करें। और यदि हम ऐसी पाप की प्रवृत्ति को छोड़ देते हैं, फिर ही हम जब जीव जंतुओं, पशु पक्षियों को प्यार करेंगे, साथ ही फिर ही सच्चा मानव प्रेम शुरू होगा। जो मानवों से द्वेष रखते हैं, अपने प्रभु के बनाए हुए मनुष्यों से द्वेष रखते हैं, उनका मुख्य कारण उनके मन में जो हिंसा प्रवृत्ति है वह दूर नहीं हुई है। क्योंकि पशु पक्षियों को मार मार कर, उनका मांस खाकर उनका जो मन है वह पत्थर जैसा कठोर हो चुका है। इसलिए प्रिय भक्तजन, प्रिय श्रोताजन, सच्चे मन से हिंसा न करने की कसम खाएं। अहिंसा परमो धर्म है, ऐसा अपने मन में विचार बनाकर रखें। सभी जीव जंतुओं से, सभी मनुष्यों से, सभी प्रकृति के जो भी पेड़ पौधे हैं, सभी से प्रेम भाव बनाकर रखें और प्रभु की रचना को और सुंदर बनाएं। प्रभु के बनाए हुए सुंदर संसार को देखते हुए ब्रह्मानंद की प्राप्ति करें। प्रभु भक्त SHREE BRAHMA NAND JI ने भी ऐसे ही हिंसा न करने और जीवों को प्रेम करने और मांस न खाने का परम पवित्र उपदेश अपने इस सुंदर भजन द्वारा दिया है। प्रिय भक्तजन, प्रभु भक्त ब्रह्मानंद जी का भजन श्रवण कीजिए। जीवन को मत मार छुरी से, हे पापी जीव, जीवों को मत मार सुरी से, जीवन को मत मार सुरी से। मारनहार खड़ा तेरे सिर पे, जीवन को मत मार सुरी से। मारनहार खड़ा सिर तेरे। जीव मार कर अमर न होवे, क्यों करता फिर पाप घनेरे। जीव जंतु मार कर अमर न होवे, क्यों करता फिर पाप घनेरे। मांस खाए तन मांस बढ़ावे, सो तन अंत न संग चले रे। जीवन को मत मार सुरी से, मारनहार खड़ा सिर तेरे। मांस खाए तन मांस बढ़ावे, सो तन अंत न संग चले रे। जीवन को मत मार सुरी से, मारनहार खड़ा सिर तेरे। ईश्वर के सब पुत्र बराबर, ईश्वर के सब जीव बराबर। नीच ऊंच नैनन मत हेरे। ईश्वर के सब जीव बराबर, ईश्वर के सब पुत्र बराबर। नीच ऊंच नैनन मत हेरे। जीवन को मत मार सुरी से, मारनहार खड़ा सिर तेरे। ब्रह्मानंद दया धर मन में, ब्रह्मानंद दया धर मन में।
जाननहार जान प्रभु नेरे। ब्रह्मानंद दयाधर मन में जाननहार जान प्रभु नेरे। जीवन को मत मार छुरी से, मारनहार खड़ा सिर तेरे। बोल कृष्ण भगवान की जय, बोलिए सच्चे दरबार की जय। हे हिंसा करने वाले पापी जीव, उस प्रभु को याद कर। हर समय काल व्याल तेरे सिर पर मंडराता रहता है। जिस शरीर के लिए तो जीव जंतुओं की हत्या करता है, एक दिन तू भी काल व्याल का ग्रास बन जाएगा। इसलिए हिंसा करनी छोड़ दे। भगवान प्रभु के बनाए हुए जीव जंतुओं को सच्चे मन से प्यार कर, मांस खाना छोड़ दे, वैष्णव भोजन कर, नाम सिमरन कर, प्रभु के गुण गा, प्रभु का शुक्राना कर। ओम श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। तमेव माता पिता तमेव, तमेव बंधु च सखा तमेव, तमेव विद्या च तरुणं तमेव, तमेव सर्वमम देव देव। ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामय, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। हरि ओम तत्सत। शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। शांति शांति शांति। ओम शुभ शांतिर्भवतु। ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय।